Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे साधारण ब्याज के प्रश्न। अगर आपको साधारण ब्याज निकालना नहीं आता तो आज अच्छे से सीख जाएंगे, पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, यदि पच्चीस सौ रुपये को चार परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर चार वर्ष के लिए निवेश किया जाए तो चार वर्ष बाद कितना धन प्राप्त होगा? भाई कितना धन प्राप्त होगा चार वर्ष के बाद में? यहाँ पर आप इस फॉर्मूले से कर सकते हैं, चाहे डायरेक्ट भी कर सकते हैं इस प्रश्न को। देखिए कैसे, प्रिंसिपल है आपको कितना पच्चीस सौ रुपये का, ठीक है, रेट आपको दे रखा है चार परसेंट का, टाइम आपको दे रखा है चार वर्ष का, क्लियर है। अब आपको ऐसा ही नहीं दे रखा, आप ऐसा ही निकाल लीजिए, ठीक है। देखिए कैसे, मैं यहाँ पर सबसे पहले फॉर्मूले से सॉल्व करूँगा। एस आई बराबर पी आर टी बट्टा सौ, ये साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है। साधारण ब्याज हम इसमें निकालेंगे। प्रिंसिपल हमारा पच्चीस सौ दे रखा है, रेट चार है, टाइम भी चार है, बट्टे सौ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसे हम कटा लेंगे आसानी से, प्रश्न को सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। देखिए कैसे, यहाँ सीधे सीधे मैं दो जीरो से दो जीरो कटा सकता हूँ। ये कितना होता है, चार चौके सोलह होता है, और सोलह का मल्टीप्लाई मुझे कितने से करना है, पच्चीस से करना है, ठीक है। तो सोलह पच्चीस अस्सी, अस्सी का कितना आ जाएगा दोस्तों, जीरो, कैरी का आठ, सोलह दुने का बत्तीस, बत्तीस में कैरी का आठ जोड़ेंगे चालीस, मतलब चार सौ। साधारण ब्याज कितना निकल के आ गया, चार सौ रुपये। अब हमारा प्रिंसिपल था कितना, पच्चीस सौ रुपये था, तो पच्चीस सौ रुपये हमने जमा किए, उस पर हमको ब्याज कितना मिलेगा भाई, चार सौ रुपये का मिलेगा। तो चार वर्ष के बाद हमें कितना धन प्राप्त होगा, पच्चीस सौ में चार सौ ब्याज लग के मिलेगा, तो उनतीस सौ रुपये हमें प्राप्त होगा। उनतीस सौ रुपये कहाँ दे रखा है, बी ऑप्शन में। भाई चार सौ रुपये ब्याज मिल रहा है। अगर हमसे ये कह देता कि साधारण ब्याज हमारा क्या होगा, तो चार सौ रुपये होगा, पहला ऑप्शन सही। पूछ रहा है उसने कि कितना धन प्राप्त होगा, तो पच्चीस सौ जमा किए, प्राप्त कितना होगा, उनतीस सौ रुपये। तो बी ऑप्शन में उनतीस सौ दे रखा है, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। बात क्लियर है। अब देखिए डायरेक्ट कैसे करते हैं। आपको प्रिंसिपल दे रखा है पच्चीस सौ रुपये का, ठीक है, पच्चीस सौ रुपये का प्रिंसिपल है। देखिए टाइम रेट कितना है, चार परसेंट का। भाई एक, एक वर्ष का रेट चार है तो चार वर्ष का रेट कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। एक वर्ष का रेट चार तो चार वर्ष का रेट सोलह हो जाएगा, और बट्टे सौ कर दीजिए, बस आंसर आ गया। दो जीरो से दो जीरो गए, पच्चीस का सोलह से मल्टीप्लाई करेंगे चार सौ, तो आपका मूलधन कितना था पच्चीस सौ रुपये, उसमें चार सौ जोड़ दो, उनतीस सौ रुपये प्राप्त हो जाएगा आपका, ठीक है। क्लियर हुई बात, अच्छे से समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीस हजार रुपये का नौ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? भाई साधारण ब्याज पूछ रहा है, आसानी से बता दीजिए कैसे। डायरेक्ट जो मैं आपको बता रहा था कि तीस हजार रुपये हैं, ठीक है, तीस हजार लिख लीजिए। अब कितना है रेट, नौ परसेंट। अब एक वर्ष का रेट नौ परसेंट है तो तीन वर्ष का रेट कितना हो जाएगा भाई, सत्ताईस हो जाएगा सीधा सीधा।
तीन वर्ष का सत्ताईस हो जाएगा, बट्टे सौ कर दीजिए, आंसर आ गया। दो जीरो से आप दो जीरो कटा देंगे, सत्ताईस के अमल पे तीन से करो, सत्ताईस त्रिक का इक्यासी होता है, ठीक है, और एक जीरो दो जीरो बचे तो इक्यासी सौ, आंसर आ गया बी ऑप्शन बिल्कुल सही। अब इसे आप साधारण ब्याज के फॉर्मूले से निकाल करके भी देख सकते हैं, जो हमारा होता है पी आर टी बट्टे सौ, जो फॉर्मूला होता है उससे निकाल के देख लीजिए। एस आई निकालना है, प्रिंसिपल हमारा तीस हज़ार है, ठीक है, रेट हमारा नौ परसेंट का है, टाइम हमारा तीन वर्ष का है, बट्टे कितना सौ, दो जीरो से आपने यहाँ पर ये दो जीरो कटा दिए, ठीक है। अब देखिए नौ कमल पे मैं तीन से करूँगा, नौ त्रिक का सत्ताईस और सत्ताईस त्रिक का इक्यासी हो जाएगा, और दो जीरो बचे तो दो जीरो लगा दीजिए, तो साधारण ब्याज कितना निकल के आ गया इक्यासी सौ। आप फॉर्मूले से कीजिए, डायरेक्ट कीजिए, जैसे आपको अच्छा लगे, जैसे आपको सूटेबल हो, जैसे आपको कम समय लगे वैसे कीजिए आप, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पच्चीस सौ रुपये का सात पूर्णांक तीन बट्टे चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से बारह वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? बारह वर्ष का। अच्छा प्रश्न है, ठीक है। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये जो फ्रैक्शन वैल्यू दे रखी है इसको सही फॉर्म में लिख लीजिए, ठीक है, इसको लिख लीजिए सही फॉर्म में। आपको जो प्रिंसिपल है वो पच्चीस सौ है, ठीक है, और जो रेट है आपका उसे सही फॉर्म में हम लिखेंगे सात पूर्णांक तीन बट्टे चार परसेंट है। अब सही करूंगा मैं इसे तो चार का पे सात से करूंगा, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस में तीन जोड़ूंगा इकतीस, और बट्टे में कितना रहेगा ये चार। अब ये मेरा एक वर्ष का चार है, समझिएगा, एक वर्ष का इकतीस बट्टे चार है, एक वर्ष का मेरा इकतीस बट्टे चार है, तो बारह वर्ष का कितना होगा भाई, मैं बारह से इसे गुना कर दूंगा तो चार त्रिक का ये बारह कटेगा, इकतीस कमल पे तीन से करेंगे तो तिरानवे हो जाएगा, ठीक है। अब मेरा रेट कितना निकल के आ गया तिरानवे। अब मैं इसे आसानी से सॉल्व कर सकता हूं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। मेरा प्रिंसिपल कितना है पच्चीस सौ रुपये है, गुने कितना करूंगा मैं तिरानवे करूंगा, बट्टे कितना करूंगा सौ करूंगा, दो जीरो से दो जीरो गए, पच्चीस कमल पे तिरानवे से कर दो, पच्चीस त्रिक का पिचहत्तर का पाँच, कैरी का सात रहेगा, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस में कैरी का सात जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ बत्तीस, तो तेईस पच्चीस आपका आंसर है, तेईस पच्चीस दे रखा है डी ऑप्शन। बताइए आसानी से हुआ कि नहीं हुआ। हमारा प्रिंसिपल दे रखा है, रेट दे रखा है, हमारे पास टाइम भी दे रखा है बारह वर्ष का, ठीक है, टाइम भी दे रखा है, हमें ब्याज ही तो निकालना है। तो साधारण सा फॉर्मूला है, फॉर्मूले से निकालना चाहो उससे निकाल लीजिए, ऐसे करना चाहो ऐसे कर लो, जो सही लगे उससे कर लीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पैंतालीस सौ रुपये का तीन वर्ष का तीन पूर्णांक एक बट्टे तीन परसेंट की दर से साधारण ब्याज क्या होगा। आसानी से कर पाएंगे आप, कैसे?
पैंतालीस सौ रुपया है इंटू भैया एक वर्ष का रेट हमारा कितना है, तीन पूर्णांक एक बट्टे तीन, तो तीन वर्ष का कितना हो जाएगा, पहले इसे सॉल्व कर लीजिए। तीन त्रिक का नौ, नौ में एक जोड़ेंगे दस बट्टे तीन, कितना हो जाएगा दस बट्टे तीन। ये एक वर्ष का है, तीन वर्ष के लिए क्या करेंगे, तीन से गुना, ठीक है, तीन वर्ष के लिए तीन से गुना हो जाएगा। अब तीन से तीन कट गया तो बचा कितना, दस बचा, दस बचा आपका तो गुने दस बट्टे में कितना सौ, ठीक है। अब दो जीरो से सीधे सीधे दो जीरो कट गए, पैंतालीस का पे एक से करूंगा मैं पैंतालीस और एक ही जीरो आ जाएगा, मतलब चार सौ पचास। चार सौ पचास दे रखा सी ऑप्शन में, ये सी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। बात अच्छे से समझ में आ रही है, किसी को भी यहाँ प्रश्न में कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए। आगे बात समझ में। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, किसी धनराशि पर 9% वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज सात सौ उनतीस रुपये है तो धनराशि क्या होगी। भाई आपसे कह रहा है कि साधारण जो ब्याज है वो सात सौ उनतीस रुपये है, साधारण ब्याज, तो धनराशि वो क्या रही होगी ये पूछ रहा है। आसानी से कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए कैसे, आप चाहें तो उससे कर लो जो साधारण ब्याज का फॉर्मूला है, पी आर टी बट्टा सौ, उस फॉर्मूले से कर लो, चाहे डायरेक्ट कर लो। साधारण ब्याज कितना है सात सौ उनतीस बराबर प्रिंसिपल कितना भाई, प्रिंसिपल आपको नहीं पता, प्रिंसिपल निकालना है। रेट आपका नौ परसेंट का है, टाइम आपका तीन वर्ष का है, बट्टे में कितना रहेगा, सौ रहेगा। क्लियर है इतना? अब आसानी से कर लो भाई। देखिए ये बराबर में है, नौ से भी कट जाएगा, तीन से भी कटेगा, ठीक है। देखिए पहले मैं तीन से कटा लेता हूँ इसको, तीन से, तीन से कटाऊंगा, तीन दूने का छः, एक बचेगा बारह, तीन चौके बारह, तीन त्रिक का नौ। अब नौ से इसको अगर मैं कटाऊँ तो कितनी बार में कटेगा, नौ दूने का अठारह, ठीक है, अठारह, छः बचेगा तिरसठ, नौ सत्तर तिरसठ, सत्ताईस बार में गया। अब सौ का मल्टीप्लाई सत्ताईस से करेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, ये सत्ताईस सौ हो जाएगा। और इधर क्या बचा, प्रिंसिपल ही तो बचा है, ये तो कट गया, तो प्रिंसिपल आपका कितना निकल के आया, सीधा सीधा सत्ताईस सौ निकल के आया और सत्ताईस सौ दे रखा है डी ऑप्शन में, आंसर आपका आ गया, खत्म प्रश्न, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आसानी से कर लिया। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है इक्यासी सौ रुपये का साधारण ब्याज की दर से पहले वर्ष के लिए चार परसेंट, अगले वर्ष के लिए तीन पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट, तीसरे वर्ष के लिए दो पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट हो तो कुल साधारण ब्याज ज्ञात करो। बढ़िया प्रश्न है। प्रिंसिपल इक्यासी सौ, पहले साल के लिए चार परसेंट, दूसरे साल के लिए तीन पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट और तीसरे साल के लिए कितना है, तीसरे साल के लिए दो पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट। और साधारण ब्याज यहाँ पर हमको पता करना है क्या होगा, साधारण ब्याज पता करना है क्या होगा। आसानी से पता कर पाएंगे, कोई दिक्कत यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हम क्या करेंगे, पहले साल का, दूसरे साल का और तीसरे साल का जो रेट है मैं उनको क्या करूँगा, जोड़ूंगा भाई, मैं उनको जोड़ूंगा, ठीक है। पहले साल का, दूसरे साल का और तीसरे साल का मैं यहाँ पर रेट को जोड़ूंगा। तो जोड़ूंगा तो ये कितना हो जाएगा, देखिए इसको हम जोड़ते हैं सीधा सीधा, चार और तीन सात, सात में दो जोड़ूंगा नौ, नौ हो गया, आधा ये आधा ये आधा और आधा मिलके एक हो गया, तो नौ में एक जोड़ूंगा दस, तो रेट आपका कितना हो गया, दस का हो गया। सीधा सीधा रेट आपका दस का हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, कोई बात नहीं, सीधा सीधा रेट आपका दस का हो गया, दस परसेंट का सीधा सीधा रेट। सॉल्व कर लीजिए, इक्यासी सौ रुपये हैं, ठीक है, कितनी रेट है, इक्यासी सौ, रेट आपका दस का है, बटे में कितना जाएगा, सौ आ जाएगा, जीरो से जीरो गया, जीरो से जीरो गया, आठ सौ दस, आंसर कितना भाई, आठ सौ दस आ गया। तो साधारण ब्याज कितना है, आठ सौ दस साधारण ब्याज है, आठ सौ सठ दे रखा बी ऑप्शन में। आ गया प्रश्न सभी के समझ में, कोई परेशानी यहाँ पर बिल्कुल नहीं होगी। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पैंतीस हजार रुपये पर साधारण ब्याज की दर से पहले वर्ष के लिए तीन परसेंट, अगले वर्ष के लिए सात पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट, तीसरे वर्ष के लिए चार पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट है, तो साधारण ब्याज क्या होगा। आसानी से करिए। प्रिंसिपल आपको यहाँ दे रखा है पैंतीस हजार, पहले साल का दे रखा है आपको तीन परसेंट, दूसरे साल का भी आपको दे रखा है कितना, सात पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट, और तीसरे साल का भी दे रखा है आपके पास चार पूर्णांक एक बट्टे दो परसेंट। पहले सीधा सीधा जोड़ लो, चार और तीन सात, सात चार तीन और सात दस, दस में चार जोड़ेंगे चौदह, आधा ये आधा ये मिलकर एक हो गया, तो चौदह और एक पंद्रह, कितना हो गया भाई आपका रेट, पंद्रह। सॉल्व कर लीजिए, वैल्यू कितनी है आपके पास, पैंतीस हजार, रेट कितना है दोस्तों, पंद्रह का है, बट्टे में कितना रखेंगे आप, सौ रखेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है, आंसर आ जाएगा। साधारण ब्याज पूछ रहा है क्या है, मिल जाएगा आसानी से। दो जीरो से दो जीरो कटा दो, पंद्रह का मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे तो जीरो ही रहेगा, पंद्रह पच्चीस पिचहत्तर का पाँच कैरी का सात रहेगा, पंद्रह त्रिक का पैंतालीस, पैंतालीस में कैरी का सात जोड़ेंगे बावन हो जाएगा, तो ये बावन पचास आपका आंसर हो जाएगा और बावन पचास दे रखा है बी ऑप्शन में। मैं उम्मीद करूंगा कि सभी की समझ में प्रश्न अच्छे से आ गया है, किसी को भी यहाँ प्रश्न में कोई समस्या बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।